के हमारे बात हुई थी कि आज से हम नया सब्जेक्स जो स्टार्ट करने वाले हैं वह आईटी के लिए आपको मैंने बताया नहीं था पर आपने गेस कर लिया होगा कि वो कौन सा सब्जेक्स है तो मैं बता देता हूं आज यहां पर आप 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 पढ़ने वाले उससे पहले मैं थोड़ा अपना खुद का इंट्रोडक्शन देता हूं शोट मैं प्रोटल मेरा 15 year of experience है यहां पर यह जो सब्जेक्स में पढ़ाऊंगा वो मैं 110 परसंट क्यारिक्टी देता हूं कि आपको यह बैसिक कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा इसका कोड क्या कह रहा है हरे क्लाइन को मैं आपको प्रोपरली आप सीख लो गया उसका पूरा ड्राइवन मैं आपको यहां पर बोड में और लेप्टोप में बताऊंगा 110 परसंट स्टुडेंस जो भी हो टेलेंटेड हो मीडियम लेवल का हो या लो लेवल का हो उससी यह लेंग्वेज डेली मेरा लेक्टेस अटेंड करेगे तो वो सीख लेगा तो मेरा यही रिक्वेस्ट आपक तो यहां पर हम पहले देखें कि सीलेंग्वेज का थोड़ा सीलेबस तो यह सीलेबस मैंने बना के रखा है उसके बाद यह टॉपिक्स हम जो है यह जो सीलेबस है मैं आपको वो मैं आपको लिस्ट में डाल जूँगा यहां पर आगे देखते हैं तो यह सीलेंग्वेज ज होता है हर एक semester में हर एक में आता है यह थोड़ा problem है इसमें ही होता है तो इसमें हम आगे बात करते हैं तो यह topics जो है हमने cover करेंगे पहले introduction to programming introduction to programming क्या है various types की computer language क्या है उसके बाद यह किस ने develop किया history and overview of C language C language के examples ज्यादा देखेंगे आप practicals ज्यादा रहेंगे तो इससे मालूर पड़ है actually हमें logic डेवलर करना है तो इसके लिए हम ज्यादा से ज्यादा examples लिखेंगे यह एक line बहुत कुछ केह जाती है बहुत time लेगी एक line उसके बाद इसके अंदे जो points आते हैं C characters, C documents, operators in hierarchy of operators, data types in C यह सब भी points है चोटे-चोटे points है और इससे इस programming होगा उसके बाद है जो most important है branching and looping यहाँ पर में decision लेना होगा तो इसके लिए इसके लिए decision structure के अंदर हम क्या देखेंगे इस statement, voltage देखेंगे, switch case देखेंगे, switch statement देखेंगे, condition, terminal operator देखेंगे, वो क्या है वो देखेंगे उसके बाद हम loopings चब देखेंगे, for loop, do while, while, nexting of loop यह सब अभी दिखने में हमें एक लग रहा है कि यह छोटे-छोटे topic होगे पर यह बहुत time लेंगे पर हम करेंगे, maximum utilize करेंगे, programming से इस topic को, jumping statement है, break statement, continue statement, go to statement, वो भी हम देखेंगे उसके बाद आएगा, inbuilt function, inbuilt function क्या है तो, inbuilt functions के अंदर हमें, जो code काम करने के लिए, वो functions प्रोवाइड करेंगे वो देखना पड़ेगा, वो आगे देखेंगे, user defined functions, user defined functions के अंदर हम भी आगे देखेंगे, जब हम यह आप topic के, यह structure, यह सब concept अगर आपको समझ में आ गए तो almost आगे की जो language इसने, वो आप easily unstrip कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं, क्योंकि old time logic सो सेम ही होगा, syntax ही change होगी और इसको हम complete कर लें, तो हम काफी आगे जा सकते हैं, IT के अंदर, चुट वेज़के students हैं, वो भी अटेंग कर सकते हैं, BCA वाले current students हैं, MCA वाले current students हैं, शिंत्रियदी IT वाले हैं, वो सब इस subjects को सिखेंगे, तो आगे काफी कुछ उनको help मिलेगा, बदब मिलेगा इससे, त इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग तो हम करने वाले ही हैं, यह क्या है, इससे पहले हम देखते हैं, various computer languages, actually, जैसे हम लोग बोलते हैं, कुछ जाती में बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं, तो इसी तरह computer के अंतर भी languages होती है, तो first language थी, तो वो थी machine level language, machine level language में क्या था, तो कि इसके अंदर binary information stored होती थी, 01, 1001, पर यह language थी, तो यह direct computer को मिलती थी, और वो execute होते थी, पर जो हमारे लिए human being के लिए वो थोड़ा complicated था, उसके mistake आने की chances ज्यादा थी, तो यह थी हमारी low level language, उसके बाद है middle level language, उसके अंदर हमने assembly language से बोलते ह है, first machine language, उसके बाद यह है middle level language, first language में से, यानि की low language में से, middle level language में आये, वो है assembly language, उसमें monomonic code होता है, जो add, add मिन्स उसका, जो convert करके उसका code होता है, वो binary होता है, पर यहाँ पर यहाँ पर monomonic देती है, add, multiplication का हमाल, division का div, ऐसे word है, ultimately वो convert होते है, binary में, तो यह assembly language थी, वो भी थोड़ी difficult ही, तो उसके बाद जो आई, high level language, हम बोल सकते है, C language को high level language, high level language के अंदर क्या होता है, हमें English type sentence जो है, वो लिखने होता है, और उसको, वो convert कर देता है, compiler की help से, और interpreter की help से, machine code में, हमें तो सिफ अपने output को ही देखना होता है, तो basically तीन type की languages है, तो क हमें फर्स्ट है machine language, second है assembly language, और third है high level language, जो हम बढ़ने वाले हैं, तो मैं आपको various computer languages के बारे में आज बता है, तो आज का हमारे जो session है, वो यही है, overview है, कि पूरा overview आपको, यह overview आपको दीखता है, कि यह breakboard में complete हो गया है, पर यह सको complete करने के लिए हमें maximum one to two months लगेगे, आपको मेरा यह video daily देखना ही है, तो आपको यह IT के दर बहुत काम आएगा, आप सीख सकोगे, तो यह topic हम कल one by one start करेंगे, कल हम देखेंगे history and overview of C language, दोस्तों तो यह हमारा syllabus है, और यह C language है, 110% में guarantee देता हूँ, कि आप मेरे class attend करोगे, तो आप दूसरों को सिखा सकोगे, इतना मैं आपको सिखा दूँगा, और आगे की language भी आप अपनी तरह से सीख साफोगे, तो यह आप देखना, थोड़े बहुत students friends, थोड़े बहुत technical issue आ रहा है, वो दो से तीन दीन में हम solve कर लेंगे, result कर लेंगे, और 6 बजे शायद मैं 2-3 दिन live ना हो पाओ, पर अगर म मैं वीडियो आपको यूट्यूब पे डाल ही दूँगा, तो दो-तीन दीन आप मेरा वीडियो से वो देख लेना, शायद technical issue आ रहे हैं 2-3 दिन, आगे भी आएंगे, पर मेरा वीडियो है, वो आपको शांग तक uploaded मिल जाएगा topic का, तो यहीं कहना है दोस्तों, अभी भी time ह करें, maximum students को share करें, maximum जो भी students है, 10th, 12th, BCA, IT के जो भी students है, जो आगे जाना जाते हैं, इसका future बहुत bright है, तो इसलिए मैं शब को बोल रहा हूँ, कि आप maximum यह class है, जोइन करें, free है, और आपको 100% guarantee मिलेगी, कि आप लोग यह इससे अच्छा कहीं नहीं सीख पाओगे, ठीक है, तो आज यहीं कहना है, मुझे, कल मिलेंगे, फिर सामको 6 बजे, perfect institute के अंदर, कल हम हमारा topic देखें के पहले, थोड़ा history and overview of C language, बने रहना, thank you, मेरी, भूलना मत, YouTube के अंदर, perfect institute, subscribe करे, share करे, like करे, और मेरे जो वीडियोज है, शायद आप ना देख पाए, तो आपको यह वीडियोज बाद में भी आप देख सकोगे, वहाँ पे होगा, एक मैं playlist ही बना दूँगा, और playlist के अंदर, आपको सभी वीडियोज मिल जाएंगे, thank you